नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। आज हम आपको बताने जा रहे हैं न्यायप्रिय shanidev जी के बारे में। हर इंसान की जिंदगी पर उसके कर्मों का प्रभाव पड़ता है, पर उन कर्मों को तोलने का काम shani maharaj करते हैं। महादेव के वरदान से shani maharaj कर्मफल देने वाले देवता है। अपने अच्छे बुरे कर्मों के कारण shani maharaj की कृपा या कुदृष्टि आप पर रहती है। आज हम बात कर रहे हैं ऐसी तीन चीजों के बारे में जिसकी वजह से shani maharaj का प्रकोप आपको सहन करना पड़ सकता है। तो बिना देरी किए जान लेते हैं shani maharaj की कुदृष्टि से कैसे बचा जा सकता है। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही वीडियो को एक छोटा सा लाइक जरूर करें, क्योंकि बाद में आप भूल जाते हैं। सबसे पहली चीज है माता का अपमान। आपने ये तो सुना ही होगा, shani maharaj माता छाया और सूर्य देवता के पुत्र थे, परंतु उनकी माता को वो स्थान कभी नहीं मिला जो उनका था। और shanidev की काले रंग की काया की वजह से सूर्य देव ने भी उन्हें कभी अपना पुत्र स्वीकार नहीं किया। उनकी माता ही उनके लिए सब कुछ थी। और जो लोग अपनी माता का सम्मान नहीं करते, उन्हें दुख पहुंचाते हैं, उनका बार बार अपमान करते हैं और अपनी माता से कड़वे शब्द बोलते हैं, उन पर shani maharaj कभी प्रसन्न नहीं होते। shani maharaj की कुदृष्टि हमेशा उन पर रहती है। तो अगर आप चाहते हैं shanidev आपके ऊपर प्रकोप ना डाले तो अपने माता पिता का सम्मान करें और उनकी सेवा करें। दूसरी चीज, किसी का हक या पैसा नहीं खाना चाहिए। shani maharaj न्याय के देवता है, वे किसी के भी साथ अन्याय नहीं होने देते। अगर आप किसी बेकसूर के हक के पैसे नहीं देते या उनसे बेईमानी करते हैं तो आप shani maharaj की दृष्टि से नहीं बच सकते। आपको उनका क्रोध सहन करना पड़ेगा। shanidev को प्रसन्न रखने के लिए अपनी मेहनत से कमाया हुआ धन ही इस्तेमाल करना चाहिए, ना कि किसी और के बदुआ से लिया हुआ धन। कोई भी ऐसा व्यक्ति जिसके पैसे आपने झूठ बोलकर या प्रपंच करके हासिल किए हो तो इसका हिसाब shanidev आपसे अवश्य लेंगे। किसी निर्दोष, गरीब और लाचार इंसान के धन को अपने स्वार्थ के लिए इस्तेमाल करते हैं तो वह धन आपको कभी रास नहीं आ सकता। ऐसा धन हमेशा आपके जीवन में केवल दुखी ला सकता है, इसलिए कभी भी दूसरों के हक के पैसे ना खाएं। तीसरी चीज, अच्छे कर्म न करना। अगर आप अपना धन सिर्फ अपने लिए या अपनों के लिए उपयोग में ला रहे हैं, उसे अपने सुविधा की हर वस्तु, अपने लिए पैसों का इस्तेमाल करना, उन पैसों से किसी गरीब या जरूरतमंद की मदद ना करना, किसी भी धर्म विशेष कामों में इसका उपयोग ना करना, संतों को भोजन ना कराना, अपने द्वार पर आए हुए किसी भी प्राणी या पशु का पेट ना भरना, ये सारी चीजें कर रहे हैं तो सावधान, आप शनि के प्रकोप का पात्र बन सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आप shanidev की कुदृष्टि से हमेशा बचे रहे और उनका आशीर्वाद सदैव आप पर बना रहे, तो आप कभी भी इन चीजों को अपने जीवन में शामिल ना करें। हमेशा अपनी माँ और बड़ों की सेवा करें, उन्हें कभी भी दुख ना होने दे। किसी की भी बदुआ ना ले, किसी के मेहनत के पैसे ना खाए और जितना हो सके अपने धन का इस्तेमाल अच्छे कर्मों के लिए करें। shani maharaj कभी भी सत्य और सेवा के मार्ग पर चलने वाले व्यक्ति के ऊपर अपना तेज नहीं डालते। उनका आशीर्वाद सदैव ऐसे व्यक्ति पर बना रहता है। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं आपके जीवन में भी shani maharaj की कृपा दृष्टि बनी रहे। और अगर आप भी ये तीनों चीजें अपने जीवन में शामिल करने से लाभ हुआ है तो हमें अपने अनुभव जरूर बताएं। हम आगे भी आपके लिए ऐसे रहस्यमय तथ्य लेकर आएंगे, इसलिए आप हमारे चैनल के साथ जुड़ जाइए। इस चैनल को सब्सक्राइब करें और shanidev का नाम लेकर उस घंटे के आइकन को अवश्य दबाएं ताकि हमारे अगली वीडियो की सूचना आपको आपके मोबाइल पर मिल सके। जय shani maharaj.